हम फिर हाजिर हैं आपके सामने एक नए वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो में आपको एक मैं कंपैरिजन बताने वाला हूँ। मार्केट में दो अच्छे ब्रांड हैं, बड़े ब्रांड हैं, कैंपस और एब्रॉस। दोनों कंपनियों ने सेम चीज़ बनाई है, दोनों ने एयर फ्लो सिस्टम दिया हुआ है, सेम लगभग tecnology पे शू बनाया हुआ है। पर क्या फ़र्क है कैंपस और एब्रॉस के शू में और कौन सा बेस्ट है? अगर tecnology की बात करें कि जो नई tecnology ला रहा है शूज़ में, तो उसमें कौन बेस्ट है आज आज के समय पे? एक 2023 की अपन बात करें कि अगर इसमें दोनों में डिफरेंस निकालना है तो चलिए फटाफट अनबॉक्स करता हूँ। पहले दोनों का आर्टिकल बताता हूँ, फिर अनबॉक्स करके आपको दोनों में फ़र्क बताता हूँ। देखिए ये कैंपस का आर्टिकल है, आर्टिकल नेम है स्पेक, आर्टिकल नंबर है double two G eleven two five A, double two G eleven two five A इसका आर्टिकल नंबर है। आर्टिकल नेम है स्पेक, कलर है ब्लैक वाइट, कलर और भी आते हैं इसके। एम आर पी है टू फोर नाइन नाइन। देखने की बात यह है कि इसकी भी M R P two four nine nine है और एब्रॉस की भी M R P two four nine nine है, क्योंकि सेम प्रोडक्ट बनाया है दोनों ने। बस आपको फ़र्क बताता हूँ क्या फ़र्क है। पैकेजिंग देखिए नौ दो हज़ार तेईस की है, उसकी भी सेम ईयर की पैकेजिंग है। दोनों नए शू है, फिर से देख लीजिए। स्पेक आर्टिकल है, साइज सिक्स टू टेन पूरे अवेलेबल है इसमें। Twenty two G eleven two five A article है इसका, ब्लैक वाइट कलर है। पहले इसको अनबॉक्स अनबॉक्स कर लेते हैं, फिर देखिए इसमें कैरी बैग दिया हुआ है साथ में। थोड़ा सा क्वालिटी सुधारी है कंपनी ने, हल्की सी, बहुत फ़र्क नहीं है। और इसको साइड रखते हैं। अब इसका आर्टिकल बताता हूँ। इसका मैं एक पहले भी वीडियो बना चुका हूँ सेम आर्टिकल का। इसमें क्या डिफरेंस बताना था आपको, इस वजह से इसको वापस लेके आया हूँ इस वीडियो में। हैरिस आर्टिकल है A double S G one three five six, white L teal colour है, इसके और भी कलर अवेलेबल है। चौबीस निन्यानवे, देखिए सेम एम आर पी है। और ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग भी देखिए सितंबर 2023, मतलब सेम महीने ईयर का बना हुआ दोनों शूज़, दोनों सेम tecnology पे, पर बहुत फ़र्क है दोनों शूज़ में। ये भी छः से दस पूरा साइज़ अवेलेबल है इसमें भी। चलिए इसको भी अनबॉक्स करते हैं। देखिए इसकी पैकेजिंग उससे ज़्यादा अच्छी है, पेपर की क्वालिटी अच्छी है, कैरी बैग लगभग सेम क्वालिटी के दोनों यूज़ करते हैं। तो ये रहे शूज़, ये आपका हो गया एब्रॉस, ये हो गया कैंपस, ये दोनों शूज़ हैं। अब मैं आपको फ़र्क बताता हूँ। देखिए लास्ट वीडियो में तो आपने देखा होगा, मैंने बताया था 2023 का सबसे advance comfortable with fully air flow के साथ जो एक शू है वो ये है। मतलब 2023 में अभी तक जितने शूज़ आए हैं इसकी टक्कर का कोई भी रनिंग शू नहीं है 5000 की अंदर की रेंज में। मैं 2000, 2500, 3000 के अंदर की नहीं बोल रहा हूँ, 5000 के अंदर की रेंज में इससे बेस्ट शू आप मार्केट में नहीं ढूंढ सकते। ओरिजिनल ब्रांडेड शू, कॉपी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ओरिजिनल की बात कर रहा हूँ। अगर ओरिजिनल की बात है तो इस एब्रॉस के इस शू से बेहतर running shoe, walking shoe, daily use shoe आपको पूरे मार्केट में नहीं अवेलेबल होगा। इतना comfortable, stable with air flow system, नई टेक्नोलॉजी के साथ है, हाइपर फ्यूज सोल के साथ है, इससे बेस्ट शू नहीं है। लेकिन ये शू के बारे में पहले बता चुका हूँ, पर अभी अपन को डिफरेंस बताना है दोनों शूज़ में। देखिए, दोनों शूज़ में सेम एयर फ्लो सिस्टम दिया हुआ है। इसमें भी वो पीछे ट्यूब दिया हुआ है ओपन क्लोज करने के लिए, यहाँ से ये ऑन हो जाता है, ये भी ऑन है। पहले आपको शू दिखा देता हूँ कैंपस का, तब आपको डिफरेंस समझ में आएगा। देखिए, ये रहा शू, यहाँ पे सिंथेटिक लाइनिंग दी हुई है, डिज़ाइन भी है, थोड़ा सा इससे सपोर्ट और मजबूती बढ़ जाती है। यहाँ पे मैश है, अंदर उसमें डिज़ाइनिंग है, थ्री टाइप की दिखती है। यहाँ पे ये सोल के ऊपर इन्होंने जो ये इसका फाइबर है, ये जो लगा हुआ है प्लास्टिक, जिसका ये एयर फ्लो सिस्टम के लिए है जो, उसको यहाँ तक करके इन्होंने डिज़ाइन भी बना दी है उससे, इससे थोड़ा सा सपोर्ट बढ़ जाता है शूज़ का। अब यहाँ पे देखिए आप, मैश दिया हुआ है, पूरा मैश है यहाँ भी सामने। ब्रिथेबिलिटी के हिसाब से मैश दिया जाता है कि एयर फ्लो जो है वो बरकरार रहे। देखिए यहाँ पे लिख के दिया है कैंपस रिफ्लेक्टिव टेक्नोलॉजी। ये जब रात को लाइट पड़ेगी, जैसे आप बाइक या साइकिल चला रहे हैं या रोड पे साइड पे दौड़ रहे हैं, तो लाइट पड़ने पे ये जो है थोड़ा सा ग्लो करेगा। ये वाइट वाला एरिया जो दिख रहा है आपको, ये थोड़ा सा ग्लो करेगा, रेडियम टाइप से चमकेगा। जैसे लाइट पड़ेगी तो ये वाला हिस्सा ये भी चमकेगा, ये भी ग्लो करेगा और ये भी ग्लो करेगा। लाइट पड़ने पे रिफ्लेक्टर जैसा यूज़ होगा, जैसे ये भी है, ये भी। तो वही लिखा हुआ है यहाँ पे कैंपस रिफ्लेक्टिव टेक्नोलॉजी। यहाँ पे देखिए ऑयलेट की जगह होल दिए हुए हैं, ये भी मजबूत है। कैंपस के शू जनरली मजबूत होते हैं और कंफर्टेबल होते हैं। पर फ़र्क बताऊंगा, पहले शू देख लीजिए आप पूरा, फिर दोनों में डिफरेंस बताऊंगा आपको। जब तक आप शू पूरा नहीं देखेंगे, क्योंकि वो शू का वीडियो तो मैं बना चुका हूँ, इसका नहीं होगा तो फेयर नहीं होगा। पहले इसके बारे में पूरी जानकारी दे दूँ। यहाँ पे देखिए सिंथेटिक की कोटिंग है। एक्चुअली में क्या होता है, जब आपका सिर्फ रनिंग का काम नहीं है, आपको इसको डेली यूज़ में भी पहनना है और रफ वर्क है कि टेबल डेस्क में बैठना है या पैर टकराता रहता है या आपका थोड़ा सा हार्डवेयर टाइप का वर्क है, तो जहाँ पे पैर लगता रहता है तो यहाँ पे नेट कटने का डर होता है। इसमें थोड़ा सा उससे प्रोटेक्टिव होगा, बहुत मजबूत नहीं, बहुत ऐसा नहीं कि लोहा भी लग रहा है तो नहीं कटेगा, पर नॉर्मल जो खाली नेट है उससे थोड़ा सा मजबूत बन जाता है, क्योंकि कैंपस के शू थोड़े मजबूत होते हैं। और ये आपने डिज़ाइन देखी, यहाँ भी रिफ्लेक्टर लगा हुआ है ये और ये, और यहाँ लोगो है कैंपस का। अंदर देख लेते हैं, अंदर साइज़ दी हुई है, मेड इन इंडिया लिखा हुआ है और कैंपस की वेबसाइट का एड्रेस भी दिया हुआ देख सकते हैं आप, W W dot campus shoe dot com, जहाँ से आप जिससे जाके परचेस भी कर सकते हैं। पर आ, मैं यही आपको सलाह देता हूँ हर वीडियो में कि पहन के कंफर्ट फील करके मार्केट से ही परचेस करें। देखिए ये जो अंदर दिया हुआ है, लिखा हुआ है yoga max advance foam मसाज फुट बीट। अभी मसाज फुट बीट ये है कि जो छोटे छोटे से बॉल से उठा दिया इन्होंने, उसको मसाज बीट बोल रहे हैं, जबकि वो है नहीं, क्योंकि वो इतने सॉफ्ट हैं कि वो दब जाएँगे। थोड़ा हल्का हार्ड होता तो वो एक्यूप्रेशर टाइप का काम करता, मसाज होता, पर ये अच्छा है, इससे थोड़ा ग्रिप बनी रहेगी पैर में, शूज़ खसकेगा नहीं चलने दौड़ने में आपको। सॉक्स के साथ जब आप तेज़ दौड़ रहे होंगे तो ये खसकेगा नहीं नीचे अंदर शूज़, जिससे आगे खसक के यहाँ पे उंगलियाँ दुखने लगती है, पैर जल्दी दुखने लगते हैं, तो उससे थोड़ा सा आपको ये कंफर्ट प्रोवाइड करेगा। बाकी बहुत सॉफ्ट, ये देखिए दबा रहा हूँ मैं, आपको देख के समझ में आ रहा होगा, उंगलियाँ जा रही हैं अंदर पूरी। काफ़ी सॉफ्ट इंसोल दिया हुआ है, मेमोरी फोम नहीं है पर बहुत सॉफ्ट है। मेमोरी फोम होता है इतना जल्दी वापस बाउंस बैक नहीं होता, तो ये मेमोरी फोम नहीं है। और एक्चुअली में ये जो इंसोल होता है ये रनिंग के लिए मेमोरी फोम से भी ज़्यादा बेहतर होता है, क्योंकि आपको बाउंस बैक चाहिए होता है कि एनर्जी वापस आपको मिले, जब आप नीचे पैर रख के उठाएं तो आपको बूस्ट मिले दौड़ने में, तो ये फोम काम करता है। ज़्यादातर शूज़ में, एब्रॉस में भी यही आता है। मेमोरी फोम रनिंग के हिसाब से नहीं होता, ये ये फोम काफ़ी कंफर्टेबल होता है रनिंग के हिसाब से। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने वही जो इसमें लिखा हुआ है ना, आपको एब्रॉस वाला दे रहा है, A B S hyper fuse sole कहलाता है ये, तो वैसा ही है ये, हाइपर बीट्स के साथ कहलाता है। देखिए ये सॉफ्ट है, उंगलियां देखिए दब रही है। नॉर्मल जो इसके शूज़ आते हैं इतना सॉफ्ट सोल ये नहीं देता है कैंपस वाला, ये जो बीच का युवा है थोड़ा हार्ड होता है। और ये देखिए इसकी ग्रिप, नीचे की ग्रिप भी बहुत शानदार है। एंटी स्किड लिखा हुआ है, पर एंटी स्किड का मतलब कि स्लिप नहीं करेगा। टायर टेक मतलब ये रबड़ की कोटिंग दी हुई है पूरी, पर ये रबड़ कोटिंग लगती नहीं है, ये शायद टीपीआर रबड़ मिक्स है, पूरा प्योर रबड़ नहीं है, पर रबड़ मिक्स है। इसमें रबड़ की भी मिक्सचर किया हुआ ना कि जल्दी घिसे ना और ग्रिप भी बनी रहे। काफ़ी अच्छी ग्रिप दी हुई है, पूरा सोल कवर किया हुआ है इन्होंने, क्योंकि एक रनिंग शू बनाया है तो रनिंग शू में ग्रिप का काफ़ी महत्व होता है कि जल्दी घिसे ना और ग्रिप ही लंबे समय तक बना रहे, उस हिसाब से अच्छा ग्रिप दिया हुआ है इन्होंने। साइड में भी देखिए ग्रिप अच्छी है, बीच में तो है ही, यहाँ टायर टेक लिखा है पर प्योर रबड़ नहीं है, टीपीआर मिक्स है। बाकी आपने शूज़ देख लिया। अब अब मैं आपको डिफरेंस बताता हूँ। देखिए पहला डिफरेंस, ये एबीएस प्लास्टिक यूज़ किए है इन्होंने, इसकी क्वालिटी नेक्स्ट लेवल की, क्योंकि ट्रांसपेरेंट है, इन्होंने इसमें कुछ मिक्स नहीं किया हुआ। ये नॉर्मल ब्लैक है, ये हार्ड है, देखिए आवाज़ से, इसकी आवाज़ इसकी आवाज़ ज़्यादा हार्ड है, आवाज़ तेज़ है, ये सॉफ्ट है, आवाज़ कम है। इसकी क्वालिटी जो यूज़ की है एब्रॉस और कैंपस में, देखिए सेम प्राइस रेंज के शू है, ये क्वालिटी वाइज ज़्यादा बेहतर है। इसका जो एबीएस ये प्लास्टिक यूज़ किया है, और ये प्लास्टिक को देखिए इन्होंने कैसे यूज़ किया है, सिर्फ इन्होंने क्या किया है कैंपस वालों ने कि ऊपर उठा दिया है, सिर्फ ऊपर सपोर्ट के हिसाब से, पर कैंपस एब्रॉस ने जो है नीचे भी सपोर्ट दिया हुआ है सोल को, क्योंकि सॉफ्ट सोल लगाया है दोनों ने, तो सोल को भी सपोर्ट चाहिए, अपर भी सपोर्ट चाहिए। इसने ऊपर भी हल्का उठाया हुआ है, जहाँ ज़रूरत है आगे वहाँ नीचे भी उन्होंने सपोर्ट दिया हुआ है। पीछे भी देखिए सपोर्ट, एबीएस का ऊपर नीचे दोनों सपोर्ट दिया हुआ। क्वालिटी ये ज़्यादा बेहतर है और काम की भी है, सपोर्टिव भी है। इन्होंने खाली जो है ऊपर एक ऊपर के सपोर्ट के हिसाब से दिया है। ये हार्ड ज़्यादा है, ये थोड़ा और प्रीमियम है उससे। ये देखिए, ये भी दब रहा है, ये दबा रहा हूँ मैं, ये देखिए ये दब रहा है, पर ये आप दबाएंगे तो नहीं दबेगा, बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड है ये। पहली चीज़, पहला डिफरेंस बताया आपको। अब आते हैं सोल पे। देखिए ये भी वही बबल्स टेक्नोलॉजी का सोल है। इसकी जो सॉफ्टनेस है, देखिए उंगली कितनी अंदर जा रही है, ये देखिए इसका सॉफ्टनेस लेवल जो है इससे बहुत ज़्यादा, ये उतनी नहीं, ये हार्ड है। इसको आप फील करेंगे ना, जो एक स्मूथ और कंफर्ट, मतलब एक प्रीमियम फील आना चाहिए, वो इसमें नहीं आता है। इसमें रफ सा फील होता है और प्लस ये देखिए ये उतना नहीं दब रहा, पर जब इसको आप छुएंगे ना तो एकदम ही स्मूथ, एकदम स्मूथ फील है। और ये देखिए इसमें जो प्रेशर लग रहा है उंगलियों का बहुत कम लग रहा है और एकदम अंदर जा रहा है। एक नेक्स्ट लेवल की सॉफ्टनेस दी है इसके सोल में, क्योंकि एकदम प्योर मटेरियल है और ये थोड़ा सा हार्ड है उससे। सॉफ्ट है, कैंपस के सारे जितने शूज़ आते हैं उसमें सबसे सॉफ्ट है, पर इसका ज़्यादा सॉफ्ट है। दो चीज़ हुई। अब, अब, अब सिर्फ जो एयर फ्लो है, सिर्फ सोल से ज़रूरत नहीं होती। देखिए आपको दोनों साथ दिखा रहा हूँ क्या होता है, ऊपर नीचे जो अंदर ये एयर सिस्टम बनाया है, एयर फ्लो सिस्टम, सिर्फ पीछे से ही दिया हुआ है इसमें, ऊपर से भी होगा, लेकिन जो नेट है थोड़ा मोटा है और काफ़ी मतलब इसमें स्मूथनेस नहीं है और उतना एयर फ्लो नहीं होगा शूज़ में। अगर फुल एयर फ्लो सिस्टम की बात करें, देखिए इसमें जो ये डिज़ाइन भी दी है वो एयर फ्लो के हिसाब से ही डिज़ाइन बनाई हुई है कि जैसे एयर फ्लो होती है गाड़ी वगैरह से अपन स्ट्रीम लाइनिंग करते हैं उससे के ऊपर उठ के, ये वैसे डिज़ाइनिंग दी हुई है कि एयर फ्लो के डिज़ाइन भी इसमें नीटेड बनाई गई है। इसमें नॉर्मल मैश लगा हुआ है, इसमें नीटेड मैश है, बहुत ही प्यारा। इसमें जितनी डिज़ाइनिंग है, देखिए एब्रॉस की ब्रांडिंग है, नाम लिखा हुआ है एब्रॉस का, ये है नीटेड और ये नॉर्मल प्रिंट है, ये भी फ़र्क है बहुत। अब एक ये मास्टरपीस बनाया है एब्रॉस वाले ने। अब देखिए ये फुल शू ब्रीथेबल है, एक, एक सिर्फ सोल भर से नहीं, यहाँ से नहीं, इस, इसने पूरा शू ब्रीथेबल बनाया है। जब शू आप एक ब्रीथेबल शू बना रहे हैं तो पूरा शू ब्रीथेबल होना चाहिए, खाली सोल भर से एयर जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। थोड़ा सा नॉर्मल शू से फ़र्क पड़ेगा, पर जब एक ब्रीथेबल शू की आप बात कर रहे हो, रनिंग शू की, तो पूरा ही शू ब्रीथेबल हो, तो ये ज़्यादा ब्रीथेबल है, ये कम ब्रीथेबल है। अब कंफर्ट की बात करें, इसमें जो सिंथेटिक लगाया है थोड़ा क्या है एक्स्ट्रा मजबूत ऊपर करने के लिए, क्योंकि सिर्फ रनिंग के लिए नहीं है, ये मल्टीपर्पज़ के हिसाब से बना दिया है। तो जो सिर्फ अगर रनिंग के लिए आपको शू लेना हो तो ये ज़्यादा कंफर्ट होगा, ये उतना कंफर्ट नहीं होगा। हाँ, आपको डेली यूज़ में पहनना एक नॉर्मल चाहिए, बहुत फैंसी शू नहीं चाहिए, एयर फ्लो सिस्टम के साथ चाहिए, पैर आपके बहुत गर्म आते हैं, तो आप ये ले सकते हो, जिम यूज़ के हिसाब से ले सकते हो। लेकिन ऑल पर्पज़ शू चाहिए आपको, कंफर्टेबल भी हो, स्टाइलिश भी हो, देखने में अच्छा हो, लाइट वेट ज़्यादा हो। दोनों की वेट की बात करें तो लगभग वेट सेम ही है, वेट में फ़र्क नहीं है, वेट में कोई डिफरेंस नहीं है।
अब ग्रिप की बात करें, ग्रिप देखिए, इसकी ग्रिप देखिए, नेक्स्ट लेवल की ग्रिप, बीट्स जैसी डिज़ाइन है और ये प्लेन है, मतलब है इसमें ग्रिप भी अच्छी, पर इसकी अगर बात करें तो इसकी ग्रिप ज़्यादा बेहतर है। आप देखिए दोनों दोनों को ऐसे भी दिखाता हूँ आपको मैं, देखिए साइड बाय साइड, उसकी जो ग्रिप है एब्रॉस की वो ज़्यादा है, प्लस ये पूरा रबराइज ग्रिप है, ये पूरा प्योर रबड़ दिया हुआ है, ये टीपीआर रबड़ मिक्स है, ये प्योर रबड़ है। इसकी ग्रिप और कंफर्ट रबड़ होने से ज़्यादा हो जाता है, पर ये थोड़ा लंबे समय तक घिसेगा नहीं क्योंकि टीपीआर है, पर ये थोड़ा आवाज़ भी करेगा और जो है आ, मतलब उतना कंफर्ट नहीं फील होगा। जो फ्लेक्सिबिलिटी रबड़ में होती है, नेचुरल चीज़ों में होती है, वो इसमें नहीं होगी। रबड़ की बात ही अलग होती है, फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होती है, ग्रिप ज़्यादा होता है, तो 19-20 का फ़र्क है। पर कंफर्ट की बात करें तो एब्रॉस की ग्रिप थोड़ी इससे ज़्यादा है, ये टीपीआर है, ये रबड़ है, रबड़ ज़्यादा बेस्ट होता है। अब इसमें भी एब्रॉस जो है आगे है, एयर फ्लो सिस्टम में भी एब्रॉस ज़्यादा है, प्रीमियमनेस में भी एब्रॉस ज़्यादा है। ये जो सपोर्टिव सोल दिया हुआ है इसमें भी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी है। सोल जो मिड ईवा दिया हुआ है वो भी एब्रॉस का ज़्यादा स्मूथ, प्रीमियम और सॉफ्ट है। इसका भी सॉफ्ट है पर एब्रॉस का ज़्यादा सॉफ्ट है। अब ये तो रही ऊपर की बात, कलर डिज़ाइन तो आप ऊपर से देख लीजिए। एमआरपी क्योंकि दोनों की सेम है, दोनों आज की डेट के मिड लेवल बड़े ब्रांड हैं। अब देखिए फ्लो सिस्टम जो यहाँ दिया हुआ है इसको बंद करना है, इसको खोलना है, मैं लास्ट वीडियो में बता चुका हूँ। सेम चीज़ इसमें भी है, यहाँ से बंद कर देंगे, ये बंद हो गया। जब आपको ज़्यादा हवा नहीं चाहिए अंदर, बहुत ज़्यादा ठंड है या पानी कहीं भरा हुआ है या कुछ ऐसा है, तो इससे डस्ट भी अंदर नहीं जाएगी, पानी भी नहीं जाएगा और एयर भी नहीं जाएगी। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से बंद कर सकते हैं। पर रनिंग में तो आप खोल के ही रखें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि जब आप दौड़ रहे होते हैं तो पैरों में गर्माहट बनना चालू हो जाती है, चाहे सीज़न कोई सा भी हो। तो दौड़ते समय ज़रूर इसे खोल के ही रखें। जब आप नहीं रन कर रहे हैं, नॉर्मल है, तो आप चाहे तो बंद कर सकते हैं, आपको एयर की ज़रूरत नहीं है तो, तो उससे डस्ट भी नहीं जाएगी और वाटर प्रूफ तो बना ही हुआ है शू। अब बात करते हैं अंदर की। इसका जो ये फील है, सिर्फ अभी ये अब की बात करते हैं, ये थोड़ा हार्श है, ये थोड़ा सॉफ्ट है। इसमें सॉफ्टनेस ज़्यादा है, इसमें सॉफ्टनेस थोड़ी कम है, बहुत सॉफ्ट ये भी, पर ये ज़्यादा है। अगर दोनों को कंपेयर करेंगे तो एब्रॉस का ज़्यादा है। अब बात करते हैं एयर फ्लो सिस्टम, जो यहाँ से एयर जा रही है, यहाँ से अंदर जो एयर जा रही है दोनों शूज़ में, देखिए बताता हूँ आपको, दोनों शूज़ में जो एयर अंदर जा रही है वो सेम तरीके से जा रही है। यहाँ ये खुला हुआ है दोनों का, जब आप पैर उठा के ज़मीन में रनिंग में जब वापस पैर ज़मीन पे जाके हिट होता है तो ये अंदर की गर्म एयर बाहर फेंक देता है, और जैसे ही आप वापस पैर लिफ्ट होता है तो ये वापस फ्रेश एयर अंदर शक कर लेता है, अंदर ले लेता है। उससे शू जो है फ्रेश और पैर भी फ्रेश बने रहते हैं। तो बाहर से तो एयर जा रही है, पर ऊपर से भी जा रही है, इसमें ज़्यादा इसमें थोड़ी कम, पर अंदर जो पहुंचना चाहिए, बाहर से तो अंदर ले रहा है, आपको दिखा रहा हूँ, पर अंदर कैसे ज़्यादा पहुँचेगी देखिए इसका इंसोल आप अंदर तक देखिए। आ, एक सेकंड में प्रॉपर दिखाता हूँ आपको। लाइट थोड़ा अंदर जा नहीं पा रही है, तो अब शायद देखिए अंदर का शू मैं निकाल के दिखाता हूँ इन सोल, क्योंकि ये थोड़ा सा इसका जो शेडो है उसके कारण अंदर नहीं दिख रहा है। दोनों की पैडिंग निकाल के दिखाता हूँ। अब एयर फ्लो अंदर भी प्रॉपर हो उसके लिए क्या ज़रूरत है। देखिए ये इसका सोल है कैंपस का, ये एब्रॉस का है। पहले तो मैं सॉफ्टनेस की बात करता हूँ, काफ़ी सॉफ्ट, पर ये ज़्यादा सॉफ्ट है। ये मेमोरी फोम सा फील होता है, पर मेमोरी फोम नहीं है, बाउंसी फोम है ये। इसमें भी बाउंसी है, पर ये ज़्यादा। देखिए इसकी आवाज़, इसकी देखिए प्रीमियम बिल्कुल साउंड नहीं है। इसमें देखिए बिल्कुल नहीं, इसका बाउंसीनेस ज़्यादा है इसके मुकाबले। देखिए डेंसिटी भी ज़्यादा है, कंफर्ट भी ज़्यादा है। अब बात रही ग्रिप की, तो जो वो सॉक्स वाली ग्रिप है, बीट्स वाली, देखिए इसमें भी दी हुई है, पूरे में नहीं है, यहाँ ज़रूरत नहीं है, यहाँ आग सपोर्ट दिया हुआ है, यहाँ ज़रूरत है, देखिए दी हुई है, ये रही बीट्स। इसमें थोड़ी ज़्यादा बीट्स दी हुई है, पर डेंसिटी इसकी ज़्यादा है, इसमें भी पैर स्लिप नहीं करेगा। अब हम बात करते हैं एयर फ्लो सिस्टम की, जिसके लिए मैंने पैड निकाला था, इन पैड। देखिए पूरे इंसोल में होल्स हैं, इसमें नहीं है। तो जब नीचे से एयर वो सक करके लेगा लेगा थोड़ी बहुत लेगा, साइड से इधर उधर से चली जाएगी, पर पूरी तरीके से एयर फ्लो सिस्टम जो सोल में लगा है वो काम नहीं करेगा, क्योंकि इंसोल में होल्स नहीं है। थोड़ा बहुत एयर इससे क्रॉस होगी पर ज़्यादा नहीं होगी। पर इसमें इसमें इंसोल में भी होल्स दिए हुए हैं, जिससे प्रॉपर एयर जो है सर्कुलेट होगी। तो इस मामले में भी एब्रॉस ज़्यादा है। देखिए इसकी कंफर्ट फील में भी ये ज़्यादा है और एयर फ्लो सिस्टम में भी ये ज़्यादा है, क्योंकि देखिए इसमें भी अंदर होल्स दिए हुए हैं, वो देखिए दिख रहे हैं आपको। आ, ये देखिए अंदर दिख रहे हैं होल्स आपको, थोड़े थोड़े दिख रहे होंगे। क्या थोड़ा सा वो आ, जो है उसका शेडो जा रहा है अंदर, तो प्रॉपर दिख नहीं रहा है। मैं आपको टॉर्च से दिखाता हूँ तो ज़्यादा बेहतर शायद समझ में आए। थोड़ा सा वीडियो लेंथी हो रहा है, पर प्रॉपर आपको फ़र्क नहीं समझ में आएगा तो कोई मतलब नहीं है वीडियो बनाने का। आ, ये देखिए अंदर, अंदर देखिए, अब आपको दिख रहा होगा। एक सेकेंड रुकिएगा, वो देखिए अंदर होल्स दिख रहे हैं, पर बहुत प्रॉपर नहीं है, हैं काफ़ी हैं पर बहुत प्रॉपर नहीं है। ये अंदर होल्स हैं, वो क्या है, थोड़ा आपको लाइट के वजह से प्रॉपर नहीं दिख रहा होगा, पर है आ, इसमें होल्स अंदर थोड़े बहुत हैं, वो देखिए दिख रहे हैं, थोड़े बहुत होल्स हैं अंदर पे। ये देखिए अब दिख रहे होंगे आपको शायद ये। अब अब आपको एब्रॉस के दिखाता हूँ। देखिए अब आपको लाइट से ही समझ में आ रहा होगा। इसमें मैंने ये आ, लाइट यहाँ रखी हुई है, हाथ में मेरे लाइट नहीं है, पर देखिए जो ब्रीथेबिलिटी होती है जब लाइट जाए तो उतना ब्रीथेबल भी होगा। देखिए आपको कितने अच्छे से इसके होल्स दिख रहे हैं अंदर के।
क्लियर। मैं लाइट का यूज़ नहीं कर रहा हूँ, दोनों हाथ मेरे यही है। अब देखिए इसके होल्स कितने एकदम सफाई से दिख रहे हैं। तो इसमें ब्रीथेबिलिटी हर मामले में ज़्यादा है। अब इसमें देखिए ये दोनों हाथ मेरे यहाँ है, अब देखिए अंदर कितना अंधेरा दिख रहा है, लाइट नहीं जा रही, शेडो पड़ रहा है, क्योंकि यहाँ से भी जो ब्रीथेबिलिटी होनी चाहिए वो कम है, है पर बहुत कम है। इसकी वजह से आपको अंदर अंधेरा थोड़ा सा दिख रहा है, क्लियरिटी नहीं है, पर इसमें भी होल्स हैं। तो पर जब नीचे होल्स हैं और ऊपर होल्स नहीं हैं तो ये मैच नहीं होंगे, इसमें पूरी प्रॉपर ब्रीथेबिलिटी बनेगी, इसमें थोड़ी कम बनेगी। मतलब इसमें मान लीजिए हंड्रेड परसेंट है तो इसमें फोर्टी परसेंट बनेगी, इतना फ़र्क आएगा। तो जो अगर फ़र्क की बात करें, पच्चीस सौ के दोनों शू हैं, दोनों एयर फ्लो सिस्टम के साथ है, सेम टेक्नोलॉजी बनाई है। हाँ, अब अब एक मैं बात करूँ कि कौन पहले air flow system in mid range level के शूज़ में, कैंपस और एब्रॉस के लेवल के शू में किसने पहले इन्वेंट किया, पहले कौन लेके आया, तो भाई वो कैंपस है। सिनर्जी शू आता था एक्शन का पहले, सबसे पहले वहाँ इन्होंने एक छोटा सा यहाँ पे होल दिया हुआ था, बॉल टाइप की लगी हुई थी, उसमें होल होते थे, पर वो अंदर उतना नहीं होल होता था, अंदर नहीं होते थे, पर वो उनको ब्रेथेबल बोलते थे। मतलब लेके इन्होंने लाया था आज से पंद्रह से बीस साल पहले, बीस साल से भी ज़्यादा हो रहे होंगे, बीस से पच्चीस साल पहले ये लेके आए थे। वर्क करता था, प्रॉपर नहीं करता था, पर एयर फ्लो सिस्टम बोलते थे, यहाँ पे लगा होता था छोटा सा, सिनर्जी नाम से आता था एक्शन का शू, वो लेके आए थे सबसे पहले। पर देखिए पहले लाने के बाद भी आज भी ये एडवांस नहीं है। जब आज ये एब्रॉस लेके आ रहा है तो हर मामले में अगर दोनों को कंपेयर करें तो अगर दस में से मार्किंग देंगे दोनों की, अगर कंपेयर करके, तो इसको मैं दूंगा, अगर इसके आगे तो ये दस में दस है और ये दस में दो ही है, क्योंकि सेम आप कैंपस पुराना ब्रांड है, बड़ा ब्रांड है, एब्रॉस ज़्यादा पुराना नहीं है, दो चार साल पुराना है, पाँच साल पुराना है, पर जो ये टेक्नोलॉजी और कंफर्ट ये लेके आ रहा है ये उसको मैच नहीं कर पा रहा है कैंपस। अगर पच्चीस सौ रुपये लगाने हैं आपको तो एब्रॉस ज़्यादा बेहतर है। ये नहीं बोल रहा हूँ कि कैंपस एब्रॉस के सारे जूते अच्छे हैं, नहीं भाई, कैंपस के बहुत से जूते अच्छे आते हैं, बहुत प्यारा बनाता है, बहुत कंफर्ट और मजबूत जूते होते हैं कैंपस के, इसके भी मजबूत होते हैं, कंफर्टेबल होते हैं। पर अगर ऑल ओवर देखें तो कैंपस के थोड़े से ज़्यादा जो बारह सौ, पंद्रह सौ, अठारह सौ की रेंज है, उसकी थोड़ी मजबूती थोड़ी ज़्यादा होती है, कंफर्ट पर एब्रॉस का ज़्यादा होता है, लुक एब्रॉस में ज़्यादा होता है, टेक्नोलॉजी एब्रॉस लेके आती है। पर अभी हम कंपेयर कर रहे हैं ये दो जूतों को, तो ये जूतों में एब्रॉस विन करता है, क्योंकि ये जो पच्चीस सौ रुपये में शू दे रहा है, मैं आपको गारंटी लेता हूँ कि पाँच हज़ार रुपये तक के शूज़ में ये कंफर्ट लेवल आपको नहीं मिलेगा एयर फ्लो सिस्टम के साथ और लुक के साथ। एक बेहतर जूता बनाया है इन्होंने। पाँच हज़ार तक की अंदर की रेंज आप एक पैर में इसको पहनिए, आप शॉप में जाइए और बाकी पाँच हज़ार तक के दूसरे जूते पहन के देखिए, इससे बेहतर आपको कोई नहीं लगेगा। इन्होंने कोशिश की, कंफर्ट बनाया, पर हाँ इसके टक्कर का नहीं बना पाए। ये शूज़ की अगर एक्चुअल कीमत की बात करें इस इसके सामने, तो ये अगर पच्चीस सौ का है तो ये अठारह सौ रुपये का होना चाहिए।
अगर इस दोनों को मिलाते हैं, कैंपस का शू है पच्चीस सौ रुपये वैल्यू रखता है, लेकिन अगर इससे मिलाते हैं एब्रॉस से, तो ये पच्चीस सौ की अगर वैल्यू रखता है तो फिर ये अठारह सौ रुपये की वैल्यू रखता है। हर मामले में comfort, air flow, grip, rubberise sole, premiumness और लुक के मामले में एब्रॉस विन करता है। ये दोनों सेम शू हैं, इसका कंपैरिजन बताया मैंने मैंने ये नहीं कहा है कि हर कैंपस के शू ख़राब हैं। कैंपस बहुत ही बेहतर कंपनी है, बहुत ही बेहतरीन शू बनाती है, स्टेबल होते हैं, कंफर्टेबल होते हैं, मजबूत होते हैं और एक मिडिल मीडियम प्राइस रेंज में होते हैं। बहुत अच्छे शू बनाता है कैंपस। पर अभी अगर ये दो शू को हम कंपेयर कर रहे हैं तो इस मामले में एब्रॉस विन करता है, फार बेटर है, फार अवे है इससे और प्राइस रेंज भी बेहतर है। ये दोनों को अगर आप लेने को सोच रहे हैं तो एयर फ्लो सिस्टम में इससे बेहतर शू पाँच हज़ार के अंदर की रेंज में आपको मार्केट में कहीं नहीं मिलेगा। आप जाइए, पहन के, ट्राई करके, फील करके, हाथ से आप खुद देखिए। मेरा वीडियो देख के आप शू मत परचेस करिए, आप जाके खुद कंपेयर करिए मार्केट में, फिर आप शू लीजिए पहन के दोनों पैरों में। पर बस इतना ध्यान रखिएगा, बिल के साथ लीजिएगा, कॉपी सबकी आती है, कैंपस की भी कॉपी आती है, ब्रॉस की भी कॉपी है मार्केट में, क्योंकि कॉपी वालों ने किसी को नहीं छोड़ रखा है। तो होप ये वीडियो आपको पसंद आया हो। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।